वेलकम बेक मिस्टीरियस यूनिवर्स के एक और एपिसोड में तूड़े वी आर एक्स्प्लोर दा मोस्ट मिस्टीरियस इवेंट इन अवर यूनिवर्स तो चलिए सुरू करते हैं नमबर वन आज की विज्ञान कम्पिटेशनल क्रांती के सिखर पर खड़ी है करने जा रही है कौंटम मसीने एक ऐसे भविस्टी की परिकलपना करती है जिसमें मनुष से वो सब कुछ हांसिल कर सकता है जिसके वो सबने देखता है कौंटम लीप O.P.X.000 जो एक नई परिकलपना है जो भविस्टे में कौंटम कम्पिटर को अथा इस तरह पर गड़ना करने का वादा करती है रिसर्चेस, क्रिप्टोग्रापी और कॉंप्लेक्स से कॉंप्लेक्स प्रॉबलम को सॉल्व करने के लिए नई आयामों को खुलने में मदद करेगी ऐसे ब्रह्मान में जहां ट्रेडिशनल बिट्स के वल बाइनरी संख्या 0 और 1 तक ही सीमित है ओपी एक्स थाउजन्ड एक कुसल कम्पिटर की चाबी है जो किसी भी कॉंटम कम्पिटर के लिए अपने इंटरफेस के साथ कॉंटम सिस्टम और कॉंटम क्यूबिट टोपोलोजी की एक स्रंखला को समायोजित करेगा जो कॉंटम रिसर्च में नई आयामों को बनाएगा ओपी एक्स थाउजन्ड एक असाधारन हाई एडवांस कंट्रोलर है जिसे बड़े पैमाने पर सुपर कॉंटम कम्पिटर्स की प्रोसेसिंग चैनल को कंट्रोल करने के लिए डिजाइन किया गया है नमबर टू कॉंटम बेस्ट स्टार्ट टेकनोलोजी जो लाइट के साथ डेटा को टेलिपोर्ट करने में मदद करेगी ये लाइट पैटर्ण किसी भी डेटा को बिना किसी फिजिकल मूब के टेलिपोर्ट करने में सक्षम है जिसके जरिये फोटॉंस और लेलियर डिटेक्टर द्वारा भेजे गए फोटॉंस को डिलीवर करने वाली जानकारी को ओवरलेप करने में मदद की मतलब डेटा टेलिपोर्ट किया गया किसी भौतिक रूप से यात्रा किये बिना वैग्यानिकों ने 15 आयामा में अत्यादुने प्रगती प्रस्तुत की जिससे उच्चे छमता वाले कौन्टम नेटवर्क के कनेक्शन को सक्षम करना संभव हो गया सरल सब्दों में कहें तो वैग्यानिकों ने कौन्टम प्रिक्रिया के साथ प्रकास पैटर्ण को नियंत्रित करके कौन्टम अवस्थाओं को नए तरीके से उप्योग करके डेटा को ट्रांसफर के बजाए टेलिपोर्ट किया बिना किसी माध्यम के जरिए स्टार्ट्रेक टेकनोलोजी व्यापक दूरी पर जानकारी प्राप्त करके कौन्टम कंपिडेशनल के लिए प्रभावी रूप से मदद कर सकती है जहां बिट्स को एक समय पर भेजा जाता है और सिगनल जीरो और वन के रूप में एनकोड किये जाती है जो कौन्टम ऑप्टिक्स की छमताओं का विस्तार करती है और डेटा टेलिपोर्ट में मदद करती है नमबर थ्री नासा ने डीप ऑप्टिकल कम्यूनिकेशन का प्रियोग करके प्रत्वी से चंद्रमा की बीच की दूरी का लगभग असी गुना यानि की 30 मिलियन किलोमीटर की दूरी से एक अल्टरा हाई डेफिनेशन वीडियो सक्सेसफुली प्रत्वी पर ट्रांस्मिट किया इस वीडियो में टेटर्स नाम की एक औरेंज टेवी कैट को लेजर पॉइंट का पीछा करते हुए दिखाया गया है 15 सेकंड की इस वीडियो को साई की स्पेस सिप के जरिये अत्यादुनिक लेजर ट्रांस्रिसीवर की माध्यम से ट्रांस्मिट किया गया और इंफ्रा रेड लेजर डेटा को एंकोड किया गया इस सिगनल को प्रत्वी पर पहुचाने में 101 सेकंड का समय लगा सिगनल की मैक्जिमम बिट रेट 260 मेगा पिक्सल पर सेकंड ती जो वर्तमान रेडियो फ्रिक्वेंसी से कहीं ज़ादा तेज थी ये उपलब्दी भविस्य के डाटा ट्रांसमिसन के लिए अप्टिकल कम्यूनिकेशन को आगे बढ़ाने में मदद करेगी 13 अक्तुवर को लॉंच किये गए साइको मिसन का एक मात्र उद्दे से था डीप स्पेस में जाकर हाई बेंड बिर्ट वीडियो को प्रत्वी तक प्रसारित करना जिससे आने वाले समय में प्रत्वी की ओर्बिट से परे जाने वाले मिसन के साथ कम्यूनिकेशन कर सकें और अल्ट्रा हाई डेफिनेशन वीडियो को आसानी से ट्रांस्मीट कर सकें साल 1930 में जब फिजिसिस्ट और इंजिनियर कॉरल जॉन्सकी ने अपने रेडियो एंटीना को हमारी मिल्की वे के सेंडर में फोकस किया तो उन्होंने एक अजीव तरह के रेडियो सिगिनल का अनुभब किया कुछ एनलिसिस के बाद पता चला कि ये रेडियो वेव हमारी प्रत्वी और सूरी की दूरी से कहीं ज़ादा अधिक दूर से आ रही थी एसी वेव जो हमारे सूरी से आने वाली वेव के बराबर थी लेकिन इसका सूर्स बहुत दूर था इसके बाद बैग्यानिकों को संदे हुआ कि जरूर मिल्की वे के सेंटर में एक सकते साली अबजेक्ट छिपा हो सकता है बाद मैं पता चला कि ये रहसे में रेडियो वेव का सूर्स एक सूर्स एक सूपर मैसिव ब्लैक होल है जो हमारे सूर से मिलियन्स आफ टाइम मैसिव मास बाला एक आबजेक्ट है जिसे हम सैजिटेरस एक स्टार कहते हैं इसका ग्रेविटेशनल फोर्स एक हुक की तरह काम करता है जो पूरी मिल्की वे को होल्ड किये हुए है प्रारंबिक एनलिसिस के बाद से हमें ब्लैक होल और सेजिटेरस एक स्टार के बारे में काफी कुछ जानने को मिला हाल ही मैं वेग्यानिकों ने ब्लैक होल के पास कुछ ऐसा देखा है जो शायदी उन्होंने कभी सोचा होगा एस्टरोनमर सेजिटेरस एस्टार ब्लैक होल के आसपास स्टार्स की इस्टडी कर रहे थे तबी उनकी नजर ब्लैक होल के पास एक तारे पर गई जो युवा इस्टार था एक न्यू बॉर्ण इस्टार युनिवर्सिटी ओफ कोलोन इंस्टिटूट फॉर एस्ट्रो फिजिक्स में पोस्ट डाक्टरल रिसर्चर फ्लोरियन पेज करने ब्लैक होल के नज़दीक एक यंग इस्टार X3A की पहचान की रिसर्च से पता चला कि ये इस्टार ब्लैक होल से कुछ ही लाइटियर दूर है गैस और धूल से घिरा हुआ परियापत रूप से ठंडा और ब्लैक होल की रेडियेशन से बचा हुआ ये परिस्तिती विचित्र है क्योंकि सेजिटिरस A इस्टार जैसे सुपर मैसिव ब्लैक होल के पास जिसके आसपास गैस और धूल की एक स्ट्रॉंग ग्रेविटेशनल फोर्स वाली डिस्क है जिसमें कोई भी बस्तू उसमें फसकर ग्रेविटी के चलते उसमें गिरती चली जाती है और इस तरह की डिस्क ब्लैक होल के चारा ओर लगबग पांच से तीस लाइट इयर में फैली है टीम का कहना है कि ये एक्स थ्री ए स्टार सेजी टिरस ए स्टार के आसपास उसकी बहारी रिंग के एक गैसी आवरण में बना हो सकता है और ये गैस के बादल इतने बड़े है कि अपने आप में ही एक प्रोटा स्टार का निर्मार्ट कर सकती है क्योंकि अब तक ब्लैक होल के नजदी किसी भी तारे का बनना बहुती विचित्र था ब्लैक होल के चारों और इस युवाई स्टार की उपस्तिती एक नई धारणा को जन्म देती है उसको समझने के लिए नई सद्धानतों को विक्सित करती है जिसमें मॉलिकुलर क्लावड का परडाम सुरूब डिस्क का गठन, क्लश्टर का फॉर्मिशन सामिल है ब्लैक होल के नजदी किसी भी तारे का निर्माण, अब तक की सबसे विचित्र गठनाओं में से एक है जनवरी 2024 में लाँच होने वाला है एक नया टेलीसकोप कॉसमोस रिवॉलुशनरी लोबिश्टर आई लोबिश्टर आई ब्रहमांड में उत्पन होने वाली सबसे पॉवरफुल एक्सरेज को देखने में मदद करेगा जिसमें ब्लैक होल, नीट्रोन इस्टार का टकराना और तारों का अंत्शामिल है लोबिश्टर आई अलबर्ट आइंस्टीन के नाम पर आइंस्टीन प्रोब ब्लैक होल और तारों के बिस्पोट का सिकार करने के लिए तैयार है आइंस्टीन प्रोब को European Space Agency ESA, Max Planck Institute for Extraterrestrial Physics MPE और China Academy of Science C.A.S. ने मिलकर तयार किया है ये टेलिस्टीन इसकोब बहुत ही सेंसिटिव है जो नेक्स्ट जनरेशन एक्स रेज टेलिसकोब होने वाला है जो असाधारण रूप से यूनिवर्स में घटेत होने वाली घटनाओं को देखेगा वैग्यानिकों का कहना है कि ये X-Race Detector Lobister Eye Telescope Einstein Pro High Energetic Race की जाच करने वाला सक्तिसाली Advanced Telescope है X-Race, सुपर नोबा जैसी सक्तिसाली और हिंसक घटनाओं से उत्सरजित होने वाली जिसमें तारों का कॉलेप्स, अल्ट्रा डेंस न्यूट्रोन इस्टार, ब्लैक होल से उत्पन होने वाली उर्चा को डिटेक्ट करने में मदद करेगी X-Race, Einstein Probe, लोबिष्टर की आँख की तरह काम करता है लोबिष्टर आई दूसरे जानवरों की तुलना में अलग होती है जो 180 डिग्री वाइड एंगल परदान करती है वैसे ही Einstein Probe अंतरिक्ष में बड़े हिस्से की निगरानी कर सकता है मल्टी वेवलेंथ डेटा, सुपर नोबा, ब्लैक होल का सिकार करने के लिए लाइट फ्रिक्वेंसी की चेन का अध्यन करने के लिए एनर्जेटिक लॉंग रेंज रेडियो वेव को सौर्ट रेंज हाई गामा रेज में कनवर्ट करने में हेल्प करेगा इस तरह हम आइंश्टीन प्रोब से कई तरह के नए एनर्जी सोर्स की जाँच कर सकते हैं इस टेली स्कोप में दो मैन इंस्टूमेंट लगे हैं वाइड फिल्ड एक्स रेज टेली स्कोप डवलु एक्स टी जो हमें अंत्रिक्स का एक लार्ज फिल्ड देखने में हेल्प करेगा एक लोबिश्टर आई की तरह 180 डिग्री वाइड एंगल के साथ दूसरा है फॉलो अप एक्स रेज टेली स्कोप एफ एक्स टी जो आने वाली एक्स रेज के सोर्स को खोजने में मदद करेगा जो डवलु एक्स टी के साथ मिलकर हाई रिजॉलूसन और उच्छ उड़जा तरंगों को देखने में मदद करेगा डवलु एक्स टी की माइक्रो पॉर आप्टिक से टेकनिक आइंस्टीन प्रोब को 360 डिगरी देखने की अनुमती देती है अब ये जनवरी 2024 में लॉंच होने के लिए तैयार है आइंस्टीन प्रोब का ये सफर बहुत ही रोमांचक होने वाला है ऐसे ही और अन्तरिक्ष के बारे में रोमांच से भरे वीडियो को देखने के लिए वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ सेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करें वेल तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई